स्वागत है आप सभी का class oxide cuet में। आपके CUET 2023 general test preparation की ये वीडियो लेके आ गया हूं मैं। इस वीडियो में हम लोग lcm hcf का और फर्दर और सम्स जो है देखेंगे। तो बढ़ते हैं आगे। नाउ तो हम लोग Type 14 देख रहे हैं इस वीडियो में। तो lcm hcf की ये वाली क्वेश्चन को आप देखो, the ratio of two number is four is to five, their lcm is 120, तो नंबर्स आर। तो इस पैटर्न में क्या होगा, आपको दो नंबर की रेशियो दे दी जाएगी, ठीक है, और आपको lcm दे दिया जाएगा और आपसे नंबर पूछा जाएगा। तो कैसे करेंगे इसको, देखो नंबर की रेशियो क्या है, फोर इज टू फाइव। जब कभी भी नंबर की रेशियो गिवन हो तो उस नंबर को लेट कैसे करना है, तो नंबर को लेट करना है कि मानो लेट द नंबर क्या है, four x is to five x, four x six to five x. और अगर आप फोर एक्स और फाइव एक्स का अगर आप lcm निकालो, फोर एक्स एंड फाइव एक्स का अगर आप lcm निकालो तो कितना आ जाएगा, इसकी lcm हो जाएगी। lcm कैसे निकालते हैं, जो नंबर है उसको मल्टीप्लाई कर दो, तो या फिर जो फोर एंड फाइव की lcm निकाल लो, तो फोर एंड फाइव की lcm कितनी होती है, ट्वेंटी, और जो एक्स है उसे लिख लो ट्वेंटी एक्स। तो हमारे हिसाब से lcm जो है वो ट्वेंटी एक्स बन रहा है, लेकिन क्वेश्चन में तो कितना है 120। तो क्या मैं बोल सकता हूं ट्वेंटी एक्स जो है ये इक्वल होना चाहिए 120 का। अब अगर मैं जीरो एंड जीरो रिमूव कर दूं और टू से ये रिमूव कर दूं तो x की वैल्यू मेरी कितनी आ जाती है, x की वैल्यू आ जाती है सिक्स। x की वैल्यू सिक्स आ गई तो मेरी नंबर कितनी है, नंबर को मैंने क्या लेट किया था, four x and five x. तो फोर एक्स मतलब फोर इंटू एक्स मतलब क्या, फोर इंटू सिक्स है ना, तो कितना ट्वेंटी फोर। और दूसरी जो नंबर आ गई वो क्या आ गई, फाइव एक्स। फाइव एक्स मतलब five into x, five into x मतलब फाइव इंटू सिक्स कितना थर्टी। तो आप कोई ऑप्शन देखो जिसमें ट्वेंटी एंड थर्टी है, ट्वेंटी फोर एंड थर्टी है क्या, तो यस, आप ये वाली ऑप्शन को देखो, क्वेश्चन ऑप्शन नंबर थ्री, ट्वेंटी फोर थर्टी। तो देखो आपको जब कभी भी रेशियो गिवन हो और lcm गिवन हो और रेशियो को इस तरह से नंबर को लेट करना चाहिए, ठीक है। नाउ नेक्स्ट बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में भी देखो सेम क्वेश्चन है वैसे ही, है ना, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। यहां भी दो नंबर दी गई है और उनके रेशियो दिए गए हैं, तो नंबर को कैसे लेट करेंगे, थ्री एक्स फोर एक्स, इनके lcm निकाल लेंगे तो lcm कितना हो जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व एक्स, और ये इक्वल होगा टू फोर्टी का, क्योंकि lcm तो गिवन है टू फोर्टी। अब यहां से अगर ट्वेल्व के टेबल में ये ट्वेंटी टाइम्स में चला जाएगा, एक्स मेरी आ गई ट्वेंटी, तो नंबर क्या हो जाएगा, देखो नंबर क्या बोला है, स्मॉलर वाला नंबर, तो थ्री एक्स फोर एक्स में स्मॉलर नंबर कौन सा होगा, ऑफकोर्स थ्री एक्स वाला होगा, है ना। तो थ्री एक्स का मतलब क्या है, थ्री इंटू एक्स, तो मतलब थ्री इंटू ट्वेंटी, एक्स की वैल्यू हमारी ट्वेंटी आई है तो कितनी हो गई सिक्सटी। तो स्मॉलर वैल्यू, स्मॉलर वाली नंबर सिक्सटी होगी। यहां देखो ऑप्शन नंबर थ्री।
तो इस टाइप में, टाइप नंबर 14 में इस तरीके से जो है क्वेश्चंस आते हैं। नाउ ये दूसरा टाइप है। इस टाइप में आप देखो यहाँ पे रेशियो तो दिए गए हैं। देखो ये वाली जो वीडियो है ना, इसमें हम लोग रेशियो जो lcm hcf का रेशियो बेस्ड वाला जो क्वेश्चन जो होता है ना, उसमें हम लोग फोकस कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ देखो दो नंबर की रेशियो तो दी गई है और उनका hcf दिया गया है, ठीक है। पहले lcm दिया होता था, अब क्या दिया है, hcf गिवन है और उनकी lcm पूछी जा रही है। कैसे करेंगे इसे, तो यहाँ देखो नंबर जो है थ्री इज टू फोर, ठीक है। देखो hcf होने का मतलब क्या है, hcf होने का मतलब क्या है कि ये मैक्सिमम नंबर जो है, देखो hcf का मतलब क्या होता है, मान लो समझो, मान लो फर्स्ट नंबर है और ये सेकंड नंबर है, ये first number and second number में से मैक्सिमम कौन सा नंबर आप कॉमन ले सकते हो, मैक्सिमम कौन सा नंबर आप कॉमन ले सकते हो, वही है हमारी hcf. तो ये जो दोनों नंबर है थ्री इज टू फोर, ये एक्चुअल में तो कुछ और नंबर रहे होंगे, इनको रिड्यूस करके थ्री इज टू फोर किया गया है। तो एक्चुअल नंबर क्या था, hcf अगर गिवन होगी ना, सिंपली hcf इसको मल्टीप्लाई कर दो। hcf कितना है, फोर है ना, तो hcf मल्टीप्लाई कर दो, नंबर कितने आ गई ट्वेल्व और यहाँ सिक्सटीन, यानी कि एक्चुअल में नंबर जो है, नंबर जो है वो ट्वेल्व एंड सिक्सटीन रहा होगा, इसको रिड्यूस करके थ्री टू फोर बनाया गया है। ये कैसे पता, हमने hcf को मल्टीप्लाई कर दिया। तो देखो hcf तो पता चल के आ गया हमें। अब हमें पूछ क्या रहे हैं, तो हमें नंबर lcm पूछ रहे हैं, है ना, हमें नंबर पता चल गई है, अब lcm पूछ रहे हैं। तो lcm कैसे निकालते हैं, ट्वेल्व एंड सिक्सटीन का lcm निकालो। आई एम श्योर आपको lcm निकालना आता है। तो टू के टेबल में ये सिक्स टाइम्स में, एट टाइम्स में, टू के टेबल में ये थ्री टाइम्स में एंड फोर टाइम्स में, और तो होगा नहीं, तो टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व और ट्वेल्व फोर जा यहाँ पे कितना हो गया फोर्टी एट, ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। तो अगर आपको hcf गिवन हो तो क्या करना है, जो रेशियो जो है वो रेशियो में hcf वाली नंबर को मल्टीप्लाई कर देना है, तो आपको नंबर मिल जाएगी, ठीक है ना। वही पैटर्न में आप ये देखो, यहाँ क्वेश्चन है, तीन नंबर दिए गए हैं, two is to three is to four है, थ्री नंबर की रेशियो जो है वो दी गई है एंड उनकी hcf दी गई है। नंबर कितना है two is to three is to four और hcf कितना है, hcf है ट्वेल्व, hcf है ट्वेल्व, तो lcm क्या है, तो जैसे मैंने बताया नंबर की रेशियो अगर गिवन होगी तो आपको hcf जो है सिंपली मल्टीप्लाई कर देना है। तो ट्वेल्व पूरे में मल्टीप्लाई कर दो, तो ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ठीक है, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स और ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, मतलब जो है यहाँ पे हमारा जो नंबर्स हो गए वो हो गए twenty four, thirty six, forty eight. अब हमें क्या करना है, अब हमें lcm निकालना है। सिंपल सा प्रोसेस है, कैसे निकालते हैं lcm निकालना, अब अब ये तो बहुत ही लाइक बच्चों वाली बात है। तो ट्वेल्व के टेबल में एटीन, ट्वेंटी फोर।
I am sure आप लोगों को ये आता होगा। सिक्स से मैं डायरेक्टली करता हूँ, टू टाइम्स में, थ्री टाइम्स में, छः चौबीस, फिर टू से मैं करता हूँ वन टाइम में थ्री टू। अब यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगी, चौबीस दूना अड़तालीस, बहत्तर, सेवेंटी टू, और सेवेंटी टू को फिर टू से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, वन फोर्टी फोर, है ना, वन फोर्टी फोर। ऑप्शन है क्या वन फोर्टी फोर, तो यस ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आपको रेशियो गिवन हो और hcf अगर गिवन हो तो आपको इस तरीके से अप्रोच करना है, ठीक है। नाउ ये दूसरा एक टाइप है, देखो यहाँ पे इस टाइप में क्या है, टाइप सिक्सटीन हम लोग देख रहे हैं, है ना, तो टाइप सिक्सटीन का ये क्वेश्चन है। यहाँ क्या है, lcm एंड hcf का प्रोडक्ट दे दिया गया है, ठीक है, ट्वेंटी फोर है, और दोनों नंबर का बीच में डिफरेंस दे दिया गया है। हाँ, ये वाला क्वेश्चन जो है ना बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है इस ये पैटर्न पे, कि आपको दो नंबर दे देंगे, उनका एडिशन दे देंगे या डिफरेंस दे देंगे, एंड lcm या hcf में से भी कुछ एक दे देंगे, या फिर उसके बाद में बाकी दूसरे नंबर फाइंड करने बोलेंगे या डिफरेंस फाइंड करने बोलेंगे, ऐसा बहुत बार पूछा गया है, अच्छे से समझो ये वाला। तो lcm hcf का प्रोडक्ट कितना है, ट्वेंटी फोर, मतलब lcm इंटू hcf कितना गिवन है, ट्वेंटी फोर गिवन है, ठीक है। और difference of the two number, जो दोनों नंबर है उनका डिफरेंस टू है, मतलब अगर एक नंबर x है दूसरा नंबर मान लो y है, तो x माइनस वाई कितना है, टू है। आप देखो एकदम फर्स्ट में मैंने एक फॉर्मूला आपको बताया था, क्या फॉर्मूला बताया था कि lcm इंटू hcf जो है, हमें क्या पता है, lcm इंटू hcf जो है ये इक्वल होता है first number into second number का, है ना। lcm इंटू hcf करोगे तो वो बराबर आएगी first number into second number. तो फर्स्ट नंबर हमारा x है और सेकंड नंबर y है, तो मतलब lcm इंटू hcf जो है ट्वेंटी फोर जो गिवन है ये क्या होगा, फर्स्ट नंबर x है सेकंड नंबर y है, तो x इंटू वाई। मतलब क्या मैं यहां से ये बोल सकता हूं x y equals to twenty four, x y equals to twenty four. तो देखो हमारे पास दो इक्वेशन आ गई, एक है x y equals x minus y बराबर दो और x y equals to twenty four, x y equals to twenty four, है ना। अब ये एक इक्वेशन यहाँ है, ये एक दूसरी वाली इक्वेशन है। अब दो इक्वेशन को अगर हम लोग सॉल्व करें तो सॉल्व करके बड़े आराम से हम लोग क्या कर सकते हैं, एक्स एंड वाई की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है, एक्स एंड वाई की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। मैं थोड़ा इसको इरेज कर दूं, अब फ्रेशली मैं करता हूं, ठीक है ना। तो हमारा क्या है, एक्स वाई जो है वो है ट्वेंटी फोर और एक्स माइनस वाई जो है ये है टू। अब ये दोनों को सॉल्व कैसे करेंगे, देखो आप क्या करो, पहले वाले इक्वेशन में से, पहले वाले इक्वेशन में से देखो ये जो इक्वेशंस जो होते हैं ना इस तरह के, इसको सॉल्व करने के बहुत सारे मेथड होते हैं, बहुत सारे। एक तो तरीका क्या है, आप ये एक्स वाई वाली ये जो इक्वेशन है इसमें से एक्स या वाई किसी एक की वैल्यू निकाल लो, है ना। मान लो आप यहां से वाई की वैल्यू निकाल लो, तो यहां से वाई क्या हो जाएगा, वाई को मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या, यहां से ट्वेंटी फोर बाई एक्स, है ना, y को मैं लिख सकता हूं ट्वेंटी फोर बाई एक्स। और ये जो वैल्यू है इस वैल्यू को क्या कर दो, यहां पे इस y के बदले पुट कर दो। तो मैं क्या लिख दूंगा x, अब y के बदले क्या लिख दूंगा minus twenty four by x equals to two.
ठीक है। अब यहाँ पे आप अगर देखोगे तो यहाँ पे इसको सॉल्व करके निकाला जा सकता है, ठीक है। तो एक तो हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ पे अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो यहाँ पे क्या होगा, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आएगी, फिर उसको सॉल्व करना होगा, ठीक है। यहाँ पे देखो आप कैसे सॉल्व करेंगे, x को x से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक्स स्क्वायर और माइनस ट्वेंटी फोर, तो ये क्या आ जाएगी x square minus twenty four, ठीक है, बाई एक्स बराबर दो। और फिर फाइनली हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ से, x square minus twenty four, ठीक है, इक्वल्स टू टू एक्स, यहाँ लिख सकते हैं x square minus twenty four minus two x बराबर जीरो। आप लोगों ने अपने स्कूल टाइम में जरूर ये क्वाड्रेटिक इक्वेशंस किए होंगे ना, स्कूल टाइम में जरूर आपने ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन किए होंगे, x square minus twenty four minus two x. अब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, है ना, अब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो ये सॉल्व करने का तरीका आपने जरूर देखा होगा, तो मैं अभी सॉल्व करके दिखा दे रहा हूँ जल्दी से इसको, ठीक है। तो क्या है, x square minus two x minus twenty four, तो सॉल्व कर देता हूँ, X square minus two x minus twenty four equals to zero. कैसे सॉल्व करते हैं, अब इन सबको सॉल्व करने का तरीका क्या होता है ना, मैं इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ, वीडियो लंबी हो जाएगी। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन को कैसे सॉल्व करते हैं इसके लिए अलग से मैं आपको वीडियो बताऊंगा, अलग से मेथड बताऊंगा, वहां मैं कराऊंगा। मैं अभी डायरेक्टली सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है, एक्स की वैल्यू निकाल रहा हूँ। तो यहाँ पे ये आ जाएगी कितनी, यहाँ पे आ जाएगी x square minus six x plus four x minus twenty four equals to zero, ठीक है। अब ये मैं कैसे लिख रहा हूँ, ये मैं अलग से क्वाड्रेटिक इक्वेशन जब मैं करवाऊंगा आप लोगों को तो फिर उस समय मैं समझा दूंगा आप लोगों को, ठीक है। अभी मैं बस वैल्यूज जो है निकाल रहा हूँ। तो x आ, की यहाँ पे कितनी वैल्यू आ जाएगी, x की वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी सिक्स, ठीक है। तो हमारी x की वैल्यू सिक्स आ जाएगी। अब हमारा क्या था, x minus y equals to two था, तो सिक्स माइनस वाई कितना होना चाहिए, फोर होना चाहिए, तभी तो टू आएगी। तो y की वैल्यू फोर, x की वैल्यू सिक्स, है ना। तो x की सिक्स आ गई, y की फोर आ गई। ये कैसे किया, मैं अलग से ये लेके आऊंगा। नाउ फाइंड द नंबर्स, अच्छा नंबर तो मिल गए ना हमारे सिक्स एंड फोर, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व अगर आप लोगों को नहीं करना आता है एंड तुरंत अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। नाउ ये दूसरा हमारा क्वेश्चन जो है, हम लोग इस दूसरे क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। अब इस क्वेश्चन में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आप आ, क्या है कि LCM ऑफ द नंबर 495 है, HCF गिवन है 5 है, है ना, सम गिवन है, तो उनका डिफरेंस क्या है, मतलब x माइनस वाई पूछ रहा है। तो देखो क्या क्या गिवन है, LCM गिवन है तो 495, HCF भी दिया हुआ है 5, ठीक है, और सम ऑफ नंबर पूछ रहे हैं, ठीक है, सम ऑफ नंबर मतलब x प्लस वाई जो है ये इक्वल्स टू हंड्रेड दिए गए हैं। और क्या पूछ रहे हैं, x माइनस वाई जो है ये कितना होगा, ये पूछ रहे हैं। पहला नंबर x, दूसरा नंबर y मान रहा हूं मैं। नाउ यहां पे आप देखो नंबर को जो लेट करने का जो नंबर को जो लेट करने का जो तरीका जो है, तो हम लोग x प्लस यहां पे देखो lcm इंटू hcf, ठीक है। अब इसको भी सेम देखो, मैं इसको ना आपको मैं समझाता हूं, आप इसको सॉल्व करना, आप मुझे आंसर बताना, मैं आपको पहले समझा देता हूं एक बार, ठीक है, कैसे करेंगे और आप मुझे इसकी आंसर बताना। देखो होगा कैसे, lcm गिवन है, hcf गिवन है। थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि LCM into HCF, LCM into HCF क्या होता है, x इंटू वाई, है ना। अभी थोड़ी देर पहले मैं बताया कि lcm इंटू hcf करोगे तो आपको क्या मिलेगा, first number that is x, दूसरा सेकंड नंबर इंटू वाई। तो यहां पे मैं अगर 495 into five equals to X Y लिख सकता हूं क्या, तो मेरी एक्स वाई की वैल्यू कितनी आ गई, 495 इंटू फाइव, है ना। और मेरी एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स प्लस वाई की वैल्यू ये आ गई 100। तो ये मेरा एक इक्वेशन है, ये मेरा दूसरा इक्वेशन है। अब ये दोनों को यूज करके हम लोग चाहे तो बड़े आराम से हम लोग जो है निकाल सकते हैं x एंड y की वैल्यू, है ना। तो इसको सॉल्व करके x एंड y की वैल्यू निकालेंगे और फिर सिंपली उस x एंड y की वैल्यू को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें डिफरेंस जो है मिल जाएगा, हमें डिफरेंस बहुत आराम से मिल जाएगा, ठीक है। नाउ ये वाला जो है सॉल्व करने का जो वर्क जो है मैं ये आप पे छोड़ रहा हूं, ठीक है, ये मैं आप पे छोड़ रहा हूं, आप मुझे एक बार सॉल्व करके बताओ। हाँ, अगर आपसे नहीं होता है फिर भी आप मुझे बताना, अगर आपसे नहीं होता है तो मैं क्या करूंगा, मैं इसकी अलग से वीडियो ला करके इसको मैं सॉल्व करके आपको दिखा दूंगा, लेकिन आप एक बार ट्राई तो करो। देखो कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बहुत जरूरी है, मैं आपको रास्ता दिखाऊंगा, एक क्वेश्चन करा के रास्ता दिखाऊंगा, लेकिन उस रास्ते पे दौड़ लगाना 10 क्वेश्चन खुद से सॉल्व करके, ये आपका काम है, ठीक है, तभी जाके कॉम्पिटेटिव एग्जाम आपकी सॉल्व होगी, ठीक है। ये जो CUET जो एग्जाम जो है, ये CUET exam ऐसी नहीं निकलेगी, लाखों स्टूडेंट्स अप्लाई कर रहे हैं, लाखों स्टूडेंट इस CUET exam में अप्लाई कर रहे हैं। तो आपको मैं रास्ता दिखाऊंगा, दौड़ आपको लगाना है, और उस दौड़ में कहीं पे भी आपको दिक्कत होती है तो बिल्कुल मैं हाथ पकड़ने को रेडी हूं, है ना। तो आपको कहीं मुश्किल, आप इसको सॉल्व करो, परेशानी होती है तो आप मुझे कमेंट करके बताओ, मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, Facebook है, Instagram है, टेलीग्राम है, डायरेक्टली डायरेक्टली मुझसे बात कर सकते हो, ठीक है। नाउ बढ़ते हैं आगे। अब ये क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 17 को अगर हम लोग ऑब्जर्व करें तो क्वेश्चन नंबर 17 क्या है, the sum of HCF and LCM जो है दो नंबर की 680 है, ठीक है। HCF एंड lcm का जो सम जो दिया है, ये सम कितना है तो 680, मतलब lcm प्लस HCF जो है यह है 680, ठीक है। And LCM is 84 times HCF, मतलब क्या है, lcm जो है ये है 84 टाइम्स HCF, ये दिया है, मतलब HCF को अगर 84 से मल्टीप्लाई कर दोगे तब lcm आ जाएगा। तो क्या ये जो lcm जो मैंने यहां लिखा इसके बदले मैं ये 84 इंटू HCF लिख सकता हूं क्या? हाँ, तो मैं लिखता हूं यहां पे, तो 84 HCF plus HCF equals to 680। तो 84 HCF और इधर 1 HCF कितना हो जाएगा, 85 HCF। 85 HCF जो है वो 680 आएगा, तो यहाँ पे HCF कितनी आ जाएगी, Six eight zero by eighty five, है ना। अब आप इसको रिड्यूस करो, आप इसको ऊपर नीचे रिड्यूस करोगे तो कितने टाइम्स में आएगा, तो यहाँ पे ये चला जाएगा अठारह चौसठ, ये एट टाइम्स में चला जाएगा। आप करके देखना, ये एट टाइम्स में चला जाएगा। तो hcf है हमारी कितनी आ गई, hcf आ गई हमारी एट, hcf कितनी आ गई हमारी एट आ गई, ठीक है। तो lcm कितना होगा, lcm कितना होगा, अभी हमने देखा lcm जो है वो है 84 into HCF, 84 into HCF। तो hcf में 84 मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि 84 को अगर हम लोग 8 से मल्टीप्लाई करें तो कितना यहाँ पे आएगा, वही हमारा क्या होगा, वही होगा हमारा lcm। तो आठ चौक बत्तीस का दो, हाथ में तीन, अठारह चौसठ, पैंसठ छियासठ सड़सठ सिक्स सेवन। तो हमारी HCF 8, LCM 672। LCM जो है वो हमारी क्या आ गई, 672। अच्छा मैं थोड़ा इसको क्लीन कर लूं फिर आगे मैं बताता हूं, ठीक है। तो 8 और 672 मिनट, हाँ तो हमारी hcf में लिख लेता हूं, hcf है 8 और lcm हमारी कितनी आ गई 672। अब क्या बोल रहे हैं, if one of the number is 56, अगर एक नंबर 56 है, देखो दो नंबर को यूज करके किया गया है ना, तो एक नंबर 56 है तो, तो दूसरी वाली अदर नंबर क्या है आपको ये बताना है। तो मैंने बार बार ये फॉर्मूला बताया है और याद होना पड़ेगा आपको। lcm इंटू hcf जो है ये होता है first number into second number. LCM हमारा 8 है, hcf हमारा 672 है। फर्स्ट नंबर जो है ये हमारा 56 दिया हुआ है, सेकंड नंबर y हमें नहीं पता, निकालना है नाउ। तो अब हम लोग इसको रिड्यूस करते हैं तो y क्या आ जाएगी, y equals to six seventy two into eight by fifty six, है ना। तो यहां से आप देखो 8 के टेबल में ये 7 टाइम्स में, और 7 से अगर हम लोग इसको रिड्यूस करेंगे तो यहाँ पे 9 टाइम्स में जो है 9 टाइम्स में 63, ठीक है, 4 चला गया, और यहाँ पे जो है 6 टाइम्स में 42, 96। तो दूसरी नंबर क्या आ गई 96, option number 4, option number 4। Okay, तो हम लोग अपना नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आप देखो यहाँ पे हमारी lcm जो है क्या बताई जा रही है, 12 टाइम्स है hcf का। lcm जो है वो hcf की 12 टाइम्स है, तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, हमारी जो lcm जो होगी ये होगी 12 इंटू hcf होगी, है ना। और क्या बोल रहे हैं, sum of HCF and LCM 403 है, तो lcm प्लस hcf करोगे तो क्या आनी चाहिए 403। तो देखो यहाँ पे LCM प्लस HCF 403 है, और lcm के लिए मैं यहाँ क्या लिख रहा हूँ, 12 hcf लिख रहा हूँ ना। तो इस lcm के बदले मैं यहाँ पे 12 hcf लिख सकता हूँ क्या, यहाँ जो lcm लिखा है इसके बदले ये वाला चीज लिख सकता हूँ, हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं। तो 12 hcf प्लस hcf equals to four zero three. तो ये ऐड करोगे कितना आ जाएगी, थर्टीन HCF. थर्टीन HCF कितनी आ जाएगी, थर्टीन HCF आ जाएगी फोर जीरो थ्री। तो HCF हमारा क्या आएगा, HCF आएगा हमारा four zero three by thirteen. तो थर्टीन के टेबल में देखो ये थ्री टाइम्स में थर्टी नाइन, वन कैरी हुआ वन, HCF आ गई हमारी थर्टी वन। HCF कितनी आ गई, थर्टी वन। तो lcm क्या हो जाएगा हमारा, तो lcm का भी हमने देखा क्या है, ट्वेल्व इंटू HCF. तो थर्टी वन को आप ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर दो तो टू सिक्स यहाँ पे वन थ्री कितना आ गया, टू सेवन यहाँ पे थ्री, तो थ्री सेवेंटी टू है। ये हमारी क्या हो गई, lcm. तो हमारा HCF थर्टी वन है, lcm थ्री सेवेंटी टू है। तब आगे अब तो आसान है, बहुत ही आसान है, मैं कर इसको थोड़ा क्लियर करके बताता हूँ। थ्री सेवेंटी टू और थर्टी वन है ना, तो हमारी lcm कितनी थी, थ्री सेवेंटी टू। HCF भी हमने निकाला जस्ट अभी, HCF कितना है, HCF है थर्टी वन। अब देखो तो फर्स्ट नंबर नाइंटी थ्री है तो दूसरा नंबर क्या होगा, तो हमने फॉर्मूला एक फॉर्मूला देखा है बार, देखो ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मैं बार बार स्क्रीन पर फॉर्मूला बस इसलिए लिख रहा हूं ताकि आपको ये फॉर्मूला देख देख के सुन के याद हो जाए, है ना, अलग से याद ना करना पड़े। तो LCM in HCF into LCM करोगे तो ये क्या होगा, first number into second number. HCF कितना है थर्टी वन, lcm कितना है थ्री सेवेंटी टू, एक्स कितना है नाइन्टी थ्री, वाई कितना है नहीं पता, निकालना है। तो देखो तो वाई क्या आ जाएगी हमारी, ये 93 को इधर लेके जाएंगे तो ये तो नीचे आएगा ना, तो thirty one into three seventy two by ninety three, ठीक है। तो 31 के टेबल में ये थ्री टाइम्स में चला गया, और थ्री से इसको रिड्यूस करोगे तो वन टाइम में थ्री, फिर टू टाइम में सिक्स, फिर यहाँ पे वन चला गया, फोर टाइम्स में तो ट्वेल्व हो गया, तो वन ट्वेंटी फोर ऑप्शन में है क्या वन ट्वेंटी फोर, यस यहाँ पे देखो वन ट्वेंटी फोर है ना, वन ट्वेंटी फोर। तो हमारा जो दूसरा नंबर है वो होगा वन ट्वेंटी फोर, ठीक है। देखो आपका CUET exam में ना इसी तरह के क्वेश्चंस आने वाले हैं। अब मैं लिख के दे सकता हूं आपके इस फॉर्मूला पे based, HCF into LCM formula पे बेस्ड आपके जो CUET exam है इसमें lcm HCF जो चैप्टर है इसमें इस फॉर्मूला पे बेस्ड क्वेश्चन आना ही आना है, क्योंकि बहुत कॉमन है, बहुत सारे एग्जाम्स में मैंने देखा है इस फॉर्मूला पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो अच्छे से इसको यूज करना सीखो। तो हमारा देखो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन टाइप 17A, इसे हम लोग देख लेते हैं। तो ये भी काफी देखो, आप देखोगे इस क्वेश्चन में भी तो lcm ऑफ टू नंबर जो है वो दिया हुआ है, कितना है lcm ऑफ टू नंबर जो है वो 44 टाइम्स है अपने HCF का। तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं ना कि LCM इक्वल्स टू 44 HCF, ठीक है। Now sum of LCM HCF कितना है 1125, तो हम लोग लिखेंगे LCM plus HCF equals to one one two five. अब आप देखो यहां जो मैंने lcm लिखा है इस lcm के बदले मैं ये लिख सकता हूं ना, ये तो क्वेश्चन में गिवन है, तो मैं क्या लिखूंगा 44 HCF मैं यहां लिख दूंगा 44 HCF plus HCF equals to 1125। अब 44 hcf और hcf कितना हो जाएगा, 45 hcf, 45 HCF equals to 1125। अब 45 इधर आ जाएगा ना, नीचे आ जाएगा, तो hcf हमारी क्या हो जाएगी, HCF equals to 1125 by 45। अब देखो, अब ये ऊपर नीचे कटे कट रहा है कि नहीं, इसको काटना है, रिड्यूस करना है। तो देखो 45 के टेबल में वन टाइम में 45, अब 45 के टेबल में टू टाइम्स में 90 है ना, तो 90 यहाँ पे 112 है ना, तो 112 में से 90 इधर चला गया तो कितना बच गया 22, और यहाँ 5 था तो twenty, uh, two two five, two two five, तो 45 के टेबल में 225 आता है क्या? आप चेक करो 45 के टेबल में अगर 5 टाइम्स में अगर आप करते हो तो 225 आ जाएगा, तो यहाँ पे ये 5 टाइम्स में चला जाएगा, है ना, 5 टाइम्स में ये चला जाएगा, यानी कि hcf कितनी आ गई, hcf आ गई 25, hcf 25 आ गई हमारी। अब lcm कितना आएगा, lcm क्या है 44 hcf, तो क्या आएगा 44 इंटू 25, ठीक है। तो 44 को 25 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा बताओ, 4 से फाइव, 25 को किया तो 100, और इधर में देखो 44 को मैं कैसे लिखता हूं, है ना, 44 को मैं लिखता हूं 11 इंटू 4 इंटू 25, 44 को मैंने 11 इंटू 4 लिखा और ये इंटू 25 तो पहले से था। 25 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितनी हो जाएगी 100, अब 100 को 11 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना होगा 1100, मतलब lcm भी आ गई 1100, lcm आ गई 1100 और hcf हमारी आ गई 25। ना थोड़ा सा अब इसको क्लियर कर देते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं क्या है। मैं लिख लूं lcm 1100 और hcf कितनी है 25, hcf जो है वो है 25। और अब वही फेमस सा है ना, वर्ल्ड फेमस सा फॉर्मूला जो है लगाएंगे, कौन सी, LCM into HCF equals to first number into second number. LCM है 1100, hcf है 25, यहाँ पे एक नंबर 25 है तो x हमारी 25 है, तो y कितनी होगी, देखो y 25 25 कट गया ना, तो y कितनी आ रही है 1100, y कितनी आ रही है 1100, तो हमारी आंसर ऑप्शन नंबर 1। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, आपके CUET exam में इस तरह के क्वेश्चंस बहुत सारे पूछे जाएंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं। अब देखो ये टाइप 18 है आपके lcm hcf से, तो आपके lcm hcf से टाइप 18 है नाउ। तो अब इस टाइप 18 में हम लोग ये देखते हैं सम ऑफ टू नंबर है ना, ये टाइप 18 में देखते हैं sum of two number is 45, तो दो नंबर का सम जो है वो दिया है 45, तो दो नंबर क्या है एक्स वाई मानेंगे तो एक्स प्लस वाई कितनी 45, ठीक है। देयर डिफरेंस, डिफरेंस मतलब x minus y, their difference x minus y, ये कितना है, ये है 1/9 ऑफ देयर सम, 1/9 ऑफ सम, सम कितना 45।
तो x माइनस वाई कितनी आ गई, x माइनस वाई आ जाएगी, ये 9 से ये चला जाएगा 5 टाइम्स में, तो 5। तो देखो हमारी पहला इक्वेशन ये है, दूसरा इक्वेशन ये है, और इन दोनों को सॉल्व कर लोगे तो बड़े आराम से x एंड y की वैल्यू निकल के आ जाएगी, नंबर मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये दोनों को अगर सॉल्व करोगे, देखो दोनों ये इक्वेशन 1 इक्वेशन 2 को अगर आप ऐड कर दो एक बार के लिए, इसको और इसको ऐड कर दो तो क्या हो जाएगी, देखो ऐड करोगे तो x x तो कितना हो जाएगा, 2x हो जाएगा, अब प्लस वाई माइनस वाई ये तो कट जाएगी, और इक्वल्स टू 45 अब प्लस 5 कितनी हो जाएगी, 50, 50। तो x कितनी हो जाएगी, x हो जाएगी 25, x की वैल्यू 25, तो y की वैल्यू कितनी, क्योंकि देखो x माइनस वाई जो है ये होना है 5, तो x का वैल्यू अगर 25 है तो y का वैल्यू कितना होना पड़ेगा, y का वैल्यू होना पड़ेगा 20। तो क्या x की वैल्यू मिल गई, यस 25, y की वैल्यू मिल गई, यस 20। तो हमें दोनों नंबर मिल गए। अब क्या पूछ रहे हैं, अब lcm निकालने के लिए पूछ रहे हैं। lcm निकालना आसान है, है ना, lcm निकालना आसान है। एक 25 है, दूसरा 20 है, तो 25 पहली नंबर, दूसरी नंबर 20। lcm कैसे निकालेंगे, 5 से 5 टाइम्स में, 4 टाइम्स में और तो होगा नहीं, 5 5 जा 25, 25 4 जा, 25 4 जा, 25 4 जा कितना, 1 0 0 100, ऑप्शन नंबर 3। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे क्या है, सम ऑफ टू नंबर जो है, यहाँ पे दो नंबर का सम दे दिया गया है, ठीक है, सम दे दिया गया है 384। देखो अलग अलग पैटर्न है, प्रैक्टिस करते रहना इन सबको। तो सम ऑफ टू नंबर, तो यानी कि x प्लस वाई कितना है 384, और hcf दे दिया गया है, hcf कितना है 48, hcf कितना है 48, ठीक है। देखो hcf जब कभी भी हो दिया हो ना आपको, जब कभी भी hcf दे दिया गया हो और नंबर को लेट कर, देखो नंबर को मैं x plus y equals to 384 मान सकता हूं, लेकिन क्योंकि यहां hcf दिया है इसका मतलब क्या है, देखो hcf होता क्या है, मैंने बार बार समझाया, hcf होता क्या है, hcf वो नंबर है जो कि दोनों नंबर में मल्टीप्लाई के वे में प्रेजेंट होता है। यानी कि hcf अगर मेरी 48 अगर दी गई है तो मैं नंबर को ऐसे मान सकता हूं, पहली नंबर हो जाएगी 48x और दूसरी नंबर हो जाएगी 48y। मैं xy नहीं मान रहा हूं, मैं नंबर को मान रहा हूं 48x और दूसरा नंबर 48y। क्यों ऐसा मान रहा हूं, बिकॉज 48 hcf है, hcf अगर गिवन हो तो इस तरह से नंबर को मानना है। तो ये दोनों को अगर ऐड करोगे तब जाके आएगी 384, है ना, 384 यहाँ पे दिया गया है। तो ये दोनों में देखो 48 कॉमन है, 48 अगर कॉमन ले लोगे तो x प्लस वाई कितनी आ जाएगी, x प्लस वाई आ जाएगी 384 इधर, और x plus y equals to 384 by 48। अब 48 के टेबल में 384 कितने टाइम्स में जाएगा, है ना, तो यहाँ पे आप देखो अठारह चौसठ, है ना, 48 से ये 8 टाइम्स में चली जाएगी, है ना, तो 64 और यहाँ पे छह आठ चौक बत्तीस, बत्तीस और छह अड़तीस, है ना, तो ये चली गई 8 टाइम्स में। यानी कि x प्लस वाई कितना होना चाहिए, 8 होना चाहिए। मैं थोड़ा इसको इरेज करता हूं।
हमारी x प्लस वाई जो है वो होनी चाहिए 8, है ना। X प्लस वाई कितनी होनी चाहिए, 8 होनी चाहिए। देखो hcf में हमने जो नंबर जो माना था 48x और दूसरा नंबर 48y, हमने ऐसा क्यों लिखा था, क्योंकि ये दोनों नंबर के बीच में, ये जो दोनों नंबर है, इन दोनों नंबर में मैक्सिमम आप 48 कॉमन ले सकते हो, जो कि hcf है, तो मैक्सिमम आप 48 कॉमन ले सकते हो, इसलिए हम लोगों ने इसको ऐसे लिखा था। लेकिन बाकी जो नंबर बच जाएंगे, है ना, वो नंबर जो है आपस में कॉमन नहीं होंगे। मतलब यहां जब x प्लस वाई 8 आया ना, तो x 8 कैसे कैसे हो सकता है, x की वैल्यू 1 हो, y की वैल्यू 7 हो। अब आप बोलोगे सर x की वैल्यू 2, y की वैल्यू 6, इसमें भी तो 8 होगा। नहीं, ये वाला नहीं लेंगे। क्यों नहीं लेंगे? क्योंकि हमें x एंड y ऐसे नंबर लिखने होंगे जो दोनों नंबर जो है इनके बीच कुछ कॉमन ना हो। देखो 2 एंड 6 में तो कॉमन होता है ना, 2 एंड 6 जो है ये तो एक दूसरे को, जैसे 2 के टेबल में 3 टाइम्स में जाती है ना, कॉमन नहीं होना चाहिए। तो 2 एंड 6 लेंगे नहीं लेंगे। फिर उसके बाद में हम लोग क्या लेंगे, 3 एंड 5, है ना, x होगा 3 और y होगा 5, ये ले सकते हैं क्या? हाँ, ये वाला ले सकते हैं। तो पहला केस हो सकता है, दूसरा हो सकता है। फिर यहां पे देखो 4 प्लस 4 ले सकते हैं, नहीं, ऐसा नंबर लेना है जिसके बीच में कुछ भी कॉमन फैक्टर ना हो, तो ये वाला भी नहीं ले सकते हैं। तो हमारा बस दो केस मिलेगा, एक केस मिलेगा 1 प्लस 7 8, दूसरा केस मिलेगा 3 प्लस 5 8। अब ये दोनों में से कोई एक केस यहां पे सेटिस्फाई होगा, ठीक है। तो x की वैल्यू हमारी 1 है और y की वैल्यू अगर 7 है, तो उस केस में नंबर हमारा क्या बनता है, ठीक है, उस केस में हमारा नंबर जो है क्या बनता है, ठीक है। तो हम लोग इसको थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा इसको मैं क्लीन कर दूं। देखो कोई भी अगर डाउट हो तो आप बिल्कुल कमेंट करके पूछो, या फिर डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम और Instagram, Facebook इन सब की लिंक भी दी गई है, तो वहां पे भी आप जो है मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट करके मुझसे डायरेक्टली बात कर सकते हो, अपने डाउट को क्लियर करवा सकते हो। नाउ अगर मान लो मैं पहला केस को ट्रू मानूं, x 1 होना चाहिए y 7, तो इसका मतलब नंबर क्या होना चाहिए, नंबर मेरी क्या थी 48 इंटू एक्स और दूसरी नंबर क्या थी 48 इंटू वाई। तो x की वैल्यू अगर मैं 1 मान के चलूं तो नंबर क्या होना चाहिए 48 इंटू 1, और ये कितना होना चाहिए 48 इंटू 7। तो ये कितना आ रहा है 48 आएगा, 48 इंटू 7 कितना हो जाएगी आठ सते आठ सते छप्पन का छह, हाथ में पांच, सात चौक अट्ठाईस, और अट्ठाईस और पांच कितनी हो जाएगी 32। फिर तो एक तो ये केस आ रहा है। अगर मान लो x को 1 मानते हो y को 7 मानते हो, तो उस केस में x होगा 48 और y होगा 326। अब लेकिन पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है कि नंबर में डिफरेंस कितना है, तो ये दोनों में डिफरेंस निकाल के देखते हैं। अगर इनका डिफरेंस में से कोई भी ऑप्शन में से आ गया तो उस केस में हम लोग बोलेंगे कि ये क्या है, ये हमारा सही है, है ना।
अगर इनके डिफरेंस में से अगर कुछ भी हमारा आ गया तो उस केस में क्या बोलेंगे, हमारा ये सही है। तो डिफरेंस निकालो, 326 में से 48 अगर माइनस करेंगे तो कैरी लिया 16 में से माइनस किया तो 8, और यहाँ 31, 31 में से 31 में से अगर आप 4 माइनस करो तो कितना आएगा, 31 में से अगर आप 4 माइनस करते हो तो 28 है ना, तो 28 हमारा ऑप्शन है क्या 288 कोई भी? यस है, ऑप्शन 3। मान लो अगर ये वाला सही नहीं आता तो उस केस में x को 3 मानते हैं, y को 5 मानते हैं, तब सॉल्व करते हैं हम लोग, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी आंसर ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगी, ठीक। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग देखेंगे द नंबर बिटवीन, ये दूसरा टाइप है, देखो the number between 3000 and 4000 which is divisible by 30, 36, 80। देखो हमने इस तरह के बहुत क्वेश्चन किए जहां पहले हमने पता किया एक नंबर बताओ जो कि इन सब नंबर से डिवाइड होता है। ये थोड़ा स्पेशल केस है, यहाँ क्या पूछ रहे हैं कि इन सबसे तो डिवाइड होना चाहिए, अब वो नंबर इन दोनों नंबर के बीच में होना चाहिए। प्रोसेस क्या है, जो नंबर से डिवाइड करने के लिए कहा जाए सबसे पहले तो क्या करो, उसकी lcm निकाल लो। तो lcm निकालते हैं इसकी, तो 30, 36, 80, 2 के टेबल में 15, 18, 40, फिर उसके बाद में आप 3 के टेबल में 5, 3 के टेबल में 6 और 40, फिर उसके बाद में 5 के टेबल में 1 टाइम में, 6 टाइम्स में, 8 टाइम्स में, फिर उसके बाद में 2 के टेबल में 3 टाइम्स में, 4 टाइम्स में, और तो होगा नहीं। तो आप देखो कितना आ गया, 3 2 जा 6 है ना, छह पचे तीस, तीन दूना छह, छह पचे तीस, तीस दूना साठ, साठ थी एक सौ अस्सी, और एक सौ अस्सी इंटू चार कितनी हो जाएगी, सेवन ट्वेंटी, सात सौ बीस। तो 720 आ गई हमारी lcm. लेकिन हमें क्या बोल रहे हैं, हमें एक ऐसा नंबर बताना है कि जो कि 3000 एंड 4000 के बीच में हो। 720 है क्या इसके बीच में? नहीं, नहीं है ना। देखो तो 720 lcm आने का मतलब क्या है कि 720 एक ऐसा नंबर है जो कि 30, 36 एंड 80 इन तीनों से डिवाइड होगा, है ना। देखो lcm का जो मतलब है आप वो समझो, lcm का मतलब क्या होता है, lcm का मतलब यह है कि ये जो तीन नंबर जो है इनका जो हमने अभी lcm निकाला कितना 720, इसका मतलब यह है ये 720 जो है इन तीनों से डिवाइड होगा कंप्लीटली। याद रखना है अगर 720 इनका lcm है कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है तो 720 का कोई मल्टीपल, मल्टीपल मतलब 720 इंटू टू, सेवन ट्वेंटी को 3 से मल्टीप्लाई कर दो, 720 को 5 से मल्टीप्लाई, किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई कर दो, वो जो भी नंबर आए वो नंबर भी इनसे कंप्लीटली डिवाइड होंगे। अगर lcm जो है 720 lcm है वो कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है तो उसका जो मल्टीपल है, मल्टीपल मतलब 720 को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई कर दो तो उसके केस में जो भी नंबर आएगा वो भी कंप्लीटली डिवाइड होगा इनसे।
तो इस हिसाब से अगर हम लोग देखें 720 को अगर हम लोग एक बार के लिए इन दोनों नंबर के बीच में लाने के लिए कितना से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो आप देखो 720 को अगर आप एक बार के लिए फाइव से मल्टीप्लाई करो, है ना, 720 को एक बार के लिए फाइव से मल्टीप्लाई करो तो जीरो पाँच दूना दस का जीरो, हाथ में एक, पाँच सात पैंतीस छत्तीस, थ्री सिक्स डबल जीरो। तो 720 ट्वेंटी इंटू फाइव, अगर 720 डिवाइड होता है तो 720 इंटू फाइव जो नंबर जो है ये भी डिवाइड होगा, ठीक है। तो कितना आ रहा है थ्री सिक्स डबल जीरो, तो थ्री सिक्स डबल जीरो है क्या, यहां पे देखो हमारी आंसर हो जाएगी ऑप्शन नंबर फोर। ये देखो इसी तरीके का एक और दूसरा क्वेश्चन है, है ना। यहां पे देखो नंबर वही है, है ना, नंबर जो है वही है थर्टी, थर्टी सिक्स, एट्टी, ठीक है। तो अगेन इनका पहले lcm निकालेंगे और ये नंबर जो है क्या बोल रहे हैं, आपको ऐसा नंबर बताना है जो कि इन सब से डिवाइड होता हो और थाउजेंड एंड टू थाउजेंड के बीच में आता हो और उसके साथ ही उसमें रिमाइंडर जो है वो इलेवन भी बचना चाहिए, इलेवन रिमाइंडर बचना चाहिए। तो अभी हमने थर्टी, थर्टी सिक्स और एट्टी इनका हमने lcm अभी निकाला था, कितना आया था lcm, अभी जस्ट पीछे वाला क्वेश्चन में निकाला, कितना आया था सेवन टू जीरो, सेवन ट्वेंटी। नाउ अब हमें क्या बोल रहा है, इन दोनों के बीच का नंबर चाहिए, तो इसको अगर टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो जीरो फोर फोर्टीन, तो वन फोर फोर जीरो एक ऐसा नंबर है जो कि थर्टी, थर्टी सिक्स, एट्टी इन सबसे डिवाइड भी होगा और थाउजेंड एंड टू थाउजेंड के बीच में भी है। लेकिन यही नहीं रुकना है, और क्या बोल रहे हैं कि रिमाइंडर भी बचना चाहिए इलेवन, तो रिमाइंडर इलेवन बचने के लिए क्या करो, इसमें इलेवन को ऐड कर दो, यही करते हैं ना। तो one five four one, one five one four five one है क्या ऑप्शन में, देखो ऑप्शन ए वन फोर फाइव वन। तो हमारा जो आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, वन फोर फाइव वन। तो देखो ये वाली जो वीडियो जो थी ये lcm hcf का लास्ट पार्ट था, ठीक है। इसके बाद अगर कुछ और पैटर्न मुझे ऑब्जर्व में आता है तो मैं डेफिनेटली मैं उसको जो है मैं लेके आ जाऊंगा, ठीक है। अभी तक हमने कितना किया, अभी तक हमने नाइनटीन टाइप्स ऑफ जो है lcm hcf के क्वेश्चन जो है हमने सॉल्व किए और हर एक टाइप के अंदर भी थोड़ा बहुत वेरिएशन देखा। अगर हर एक क्वेश्चन को अलग अलग टाइप अगर आप देखो तो लगभग हमने साठ के आसपास जो है पचास से साठ क्वेश्चन जो है हमने जो है देखे हैं। इससे बाहर आपके CUET exam में आप क्लैट दे दो, सिविल सर्विस दे दो, या फिर कोई भी आफ्टर class 12 के बाद कोई भी कंपटीशन कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे दो, एचएससीसी दे दो, आपके आराम से जो है ये सब जो है हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाहर आपका नहीं आएगा, तो इसी को आप अच्छे से प्रैक्टिस करो, आप प्रैक्टिस करना जरूरी है, ठीक है। तो इसके बाद जो है मैं एक न्यू चैप्टर लेके आऊंगा आपके CUET 2023 general test preparation के लिए। वीडियो पसंद आया हो तो बिल्कुल लाइक कमेंट एंड शेयर करें। Thank you.